स्वागत है सभी का unacademy bpsc में। दोस्तों आज जो हमारा आपको session है मिसलेनियस क्वेश्चन, एक्चुअली मिसलेनियस कम है, हिस्ट्री का ज़्यादा है। हिस्ट्री का वैसे क्वेश्चंस है जो जनरली हम लोग छोड़ कर चले जाते हैं, ठीक है, वैसे वैसे क्वेश्चंस है। तो आप लोग इसमें अभी ज़रूर से अच्छे से देखिएगा क्योंकि इसके कई सारे क्वेश्चंस ही आपको आंसर भी होंगे। इसमें कई सारे क्वेश्चंस हैं जो आंसर होंगे। इम्तियाज़ अहमद से सीधा है ना, सीधा इम्तियाज़ अहमद से है, तो आप लोग इस session को ज़रूर से एंजॉय कीजिएगा। तो हम लोग चलिए session को फटाफट शुरू करते हैं और ख़त्म करते हैं क्योंकि अभी आपकी आपका समय कीमत बहुत ही ज़्यादा है। चलिए, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग रिमोट सभी को गुड इवनिंग। चलिए, सारण कब अपराधी जिला घोषित किया गया था बताइएगा फटाफट सभी लोग। उन्नीस उन्नीस सौ तीस में, बयालीस में, बीस में या उन्नीस सौ आठ में। क्वेश्चन है सारण जिला कब अपराधी घोषित किया गया था? मैं दिख नहीं रहा हूँ। अच्छा हाँ, मेरी बजट के क्लासेस के पहले ही है, मैं दिख नहीं रहा हूँ। वन सेकंड रुको यार, ये क्या हो गया, ये तो वन सेकंड रुकिएगा। अब आ रहा है, अब आ रहा है, अब आ रहा होगा शायद, है ना। चलिए आ रहा है ना, चलो ठीक है, फटाफट हम लोग शुरू करते हैं ना। ध्यान रखिएगा, सारण को अपराधी जिला 1942 में इसको घोषित किया गया था। जब आपको 1942 का आपको चल रहा था, लड़ाई चल रहा था भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान, तो सारण जिला को किया गया था। जयप्रकाश की पत्नी का नाम क्या था? इस session में आपको कुछ इंपॉर्टेंट हिस्ट्री के होंगे वैसे क्वेश्चन जो सेक्शन आप छोड़ कर जाते हैं, और कुछ आपको साहित्य वगैरह से है, प्रेस से है, तो आप लोग इसको जुड़िएगा। ध्यान रखिएगा, पत्नी का नाम प्रभावती देवी था। ये पटना से एक्टिव थी। किस चीज़ में एक्टिव थी? तो आपको स्वतंत्रता संग्राम में एक्टिव थी, ठीक है, स्वतंत्रता संग्राम में एक्टिव थी, ध्यान रखिएगा प्रभावती देवी। बिहार में भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित भूपेंद्र नारायण मंडल कहाँ के थे? <coughs> भूपेंद्र नारायण मंडल सिवान के, पटना के, मुंगेर के, मधेपुरा के। भूपेंद्र नारायण मंडल बताइएगा सभी लोग फटाफट, ध्यान रखिएगा मधेपुरा से संबंधित है भूपेंद्र नारायण मंडल। यस, फटाफट जुड़ जाइए सभी लोग। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 के दौरान उत्तरी बिहार नेपाल की सीमा पर किसने छापामार संघर्ष आरंभ किया था? 1942 के दौरान उत्तरी बिहार नेपाल की सीमा पर किसने छापामार आपको संघर्ष स्टार्ट किया था? ध्यान रखिएगा जयप्रकाश नारायण, ठीक है। ये इन्होंने ही एक आपको ध्रुव दल भी बनाया था। ये ध्रुव कुमार कौन थे? तो कटिहार से संबंधित थे, बहुत ही यंग थे, उनको गोली मार दी गई थी। उसी के आपको बाद इन्होंने ध्रुव दल बनाया था, क्रांतिकारी थोड़ी सी गतिविधियों किए थे। ध्यान रखिएगा ये इनका जो आपको आज़ाद दस्ता था ना, ये हिंसात्मक चीज़ों पर वो नहीं था, मतलब लड़ाई हत्या वगैरह को के लिए सपोर्टिव नहीं था। हाँ, अंग्रेजों को परेशान करना था, लूटना था, ये अलग चीज़ है, लेकिन हत्या आपको इसका नहीं था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब कमेंट में आंसर बताइए किसने कौन ट्रेनिंग देते थे यहाँ पर युवाओं को यहाँ पर। चलिए, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 15 अगस्त 1942 को छपरा के टाउन हॉल में किनकी अध्यक्षता में एक विराट सभा का आयोजन किया गया था? भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 15 अगस्त 1942 को छपरा के टाउन हॉल में, ध्यान रखिएगा, सबसे पहले तो इस चीज को ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन आपसे पूछ देगा कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 15 अगस्त 1942 को कहाँ के टाउन हॉल के आपको अध्यक्षता शांति देवी के द्वारा किया गया था? तो छपरा, ठीक है। ऐसे चीजों को क्वेश्चन को किया करें। सभी लोग को नमस्ते। क्या किसको किया गया था? तो छपरा को किया गया था, ठीक है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। यस, शांति देवी छपरा के टाउन हॉल में अध्यक्षता की थी। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जगत लाल चौधरी ने कहाँ के लोगों को प्रोत्साहित किया था कि वे थाने को जला दें और दरोगा को बोरे में डालकर नदी में फेंक दें? सबसे पहले तो इनका भी नाम ध्यान रखिएगा, कौन थे भाई? तो जगत लाल चौधरी जी थे। कौन थे? जगत लाल चौधरी जी थे। इन्होंने ही यह बात कही थी कि भाई इस दौरान यहाँ के लोगों को प्रोत्साहित किया कि थाने को जला दे, दरोगा को बोरे में डालकर फेंक दे। यह घटना कहाँ की थी? सारण जिला की थी। कहाँ की थी? सारण जिला की यह घटना थी, इस चीज को ध्यान रखिएगा, है ना। 1937 के चुनाव के उपरांत बिहार में पहली बार सरकार बनाने वाले कौन थे? बिहार में फर्स्ट टाइम जो चुनाव आपको हुआ था 1937 में, उसके बाद कौन आपको यहाँ पर आपको बनाए थे सरकार? तो ध्यान रखिएगा मोहम्मद यूनुस बनाए थे यहाँ पर आपको सरकार, है ना।
बिहार के पहले भारतीय प्रधानमंत्री कौन थे? मुख्यमंत्री अब के उस समय के प्रधानमंत्री कहा जाता है। ध्यान रखिएगा यहाँ पर ऑलवेज दोनों में कंफ्यूजन रहता है, है ना, इस चीज को हमेशा ध्यान रखिएगा, दोनों में कंफ्यूजन रहता है, श्री कृष्ण सिंह मारो या मोहम्मद यूनुस मारो। ध्यान रखिएगा सबसे पहले इन्होंने बनाया था और यहीं पर भारतीय प्रधानमंत्री कांग्रेसी मंत्रिमंडल के अगर आ जाएगा, चूंकि यह आपको मुस्लिम आपको वहां से थे, इंडिपेंडेंट लीग से थे, कांग्रेसी आ जाएगा तो श्री कृष्ण सिंह मारिएगा, ठीक है, जो कि आपको यह क्वेश्चन भी है। भारत का पहला मंत्रिमंडल बिहार में संगठित हुआ था। भारत का पहला मंत्रिमंडल बिहार में कब कब संगठित हुआ था, मतलब कब आपको इसको बनाया गया था? एक अप्रैल 1937 को, एक अप्रैल 1939 को, एक अप्रैल 1936 को या एक अप्रैल 1938 को। पहला भारतीय मंत्रिमंडल बिहार में कब मनाया गया था, कब बनाया गया था, बताइएगा। ध्यान रखिएगा एक अप्रैल 1937 को यहां पर निर्माण कर लिया गया था, ठीक है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। क्या सात बजे वाला लिंक? देखिए अभी मैं आप लोग को इसलिए लिंक वगैरह नहीं शेयर किया हूं, आ, इसके पीछे रीजन है कि, कि अब मैं चाहता हूं कि आप लोग सेल्फ स्टडी करें, नोट्स वगैरह पढ़िए, इसलिए ना मैंने साढ़े पाँच का लिंक शेयर किया है, ना सात का लिंक किया है, ना ही बोला कहा था कि फ्री रहिएगा तो इस टाइम आइएगा, ये भी कहा था आप लोग को कि फ्री रहिएगा तो इस टाइम आइएगा, अपना पढ़ाई छोड़कर यूट्यूब देखने की जरूरत अभी नहीं है, रात में ट्रेन पे बस पे कभी देख लेना, इसलिए मैं आपको, इसलिए तो बच्चे देख नहीं रहे हो, सत्तर बच्चे हैं। चलिए, बिहार में पहला कांग्रेसी मंत्री, मैंने ही मना किया था इसीलिए। बिहार का में पहला कांग्रेसी मंत्रिमंडल का गठन कब हुआ था? फर्स्ट कांग्रेसी मंत्रिमंडल का गठन, रिग्रेट की क्या बात है, बीस जुलाई 1937। ये कांग्रेसी मंत्रिमंडल है, क्यों? क्योंकि यहां पर जो हुआ था ये आपको मोहम्मद यूनुस के द्वारा किया गया था, बट कुछ ही दिन में उनको त्याग पत्र दे दिया गया था। कहा गया था कि गवर्नर की तरफ से बहुत चीजों का सपोर्ट नहीं मिल रहा था, जिसके कारण से उनको त्याग पत्र दे दिया गया था। उसके बाद आपको कांग्रेस यानी श्री कृष्ण सिंह के आपको अध्यक्षता में फिर से आपको गठन होता है बीस जुलाई आपको उन्नीस सौ सैंतीस, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बिहार में पहला कांग्रेसी मंत्रिमंडल का गठन का किसके नेतृत्व में हुआ था? तो यही श्री कृष्ण सिंह के नेतृत्व में हुआ था बीस जुलाई को। कब हुआ था? तो बीस जुलाई को हुआ था, ठीक है। बिहार के कांग्रेसी मंत्रिमंडल ने अपना त्याग पत्र राजबंदियों की रिहाई के मामले में कब दिया था? क्वेश्चन है, बिहार के कांग्रेसी मंत्रिमंडल ने अपना त्याग पत्र राजबंदियों के मामले में कब दिया था? पंद्रह फरवरी 1938, पंद्रह फरवरी 1939, पंद्रह फरवरी नाइनटीन पच्चीस फरवरी 1939 या पच्चीस फरवरी 1940 को। ध्यान रखिएगा, बताइएगा फटाफट सही बच्चे।
बहुत बढ़िया, ध्यान रखिएगा, राइट आंसर इज अपना त्याग पत्र दिया था 1938 में ही दे दिया था। किस कारण से? राजबंदियों की रिहाई से। मैंने बताया था ना कि आप लोगों को कि कांग्रेस जब बनी थी तो उस समय जब सविनय अवज्ञा द्वितीय यानी सेकंड जो आपको 1930 आपको में टूर में स्टार्ट हुआ था, उसमें कई सारे आपको नेताओं को बंदी बना लिया गया था, बिहार के भी कई नेताओं को बंदी बना लिया गया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद इन्होंने क्या किया, मांग की कि भाई जो बिहार के हैं बिहार लाइए, आप कहाँ अंडमान भेजे हुए हैं, है ना। तो इसी के खिलाफ इन्होंने क्या किया, त्याग पत्र दे दिया था। बट ऑर्डर मिल गया था इन लोगों को कि ठीक है राजबंदियों को रिहाई कर दी जाएगी, तो इन लोगों ने त्याग पत्र को वापस भी ले लिया था, ठीक है। इतना डेट कैसे याद रखें, ये सब तो याद रखना पड़ेगा भाई। पंद्रह डेट याद रखने में क्या है, पंद्रह फरवरी उन्नीस सौ अड़तीस, आप लोग का फेवरेट दिन के एक दिन बाद। द्वितीय विश्व युद्ध में इंग्लैंड की सरकार के द्वारा भारत को युद्ध में शामिल करने के विरोध में, अब देखो ये क्वेश्चन चेंज हो गया कि पूरे जो मंत्रिमंडल <coughs> जिसमें बिहार भी थी, कंप्लीट रूप से कब त्यागपत्र दिए थे, तो ध्यान रखिएगा इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ उनचालीस को दिए थे। कब दिए थे? इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ उनचालीस को। एक ही छोड़ी है तो ऐसे याद कर लीजिए कि मेरे जन्मदिन के पांचवें दिन ये घटना, मेरे प्रिय दोस्त के जन्मदिन के छठे दिन, यदि प्रिय दोस्त का जन्मदिन उसी दिन है तो वो वैसे चीज़ों को याद करो ना, कनेक्ट करो। मेरे कहने का मतलब ये है, कनेक्ट कीजिए। 16 नवंबर 1927 को प्रकाशित लीडर्स मैनिफेस्टो में इनमें से बिहार के किन नेताओं का हस्ताक्षर नहीं था? ध्यान रखिएगा, लीडर मैनिफेस्टो था क्या, तो साइमन कमीशन के खिलाफ जो भी लोग थे उन्होंने क्या किया था, एक आपको मैनिफेस्टो पे साइन किया था कि हम लोग इसके विरोध है। इनमें किसका साइन नहीं था, तो मजरूल हक जी का साइन नहीं था। ऐसा नहीं था कि ये विरोधी नहीं थे, ये भी थे, बट इसके इनका इसमें साइन नहीं था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। क्या प्रिय दोस्त नहीं है? अरे भैया जिसके प्रिय दोस्त नहीं है, लेकिन एक होता ना कि काश वो मेरा प्रिय दोस्त होता, बस हो गया। बिहार में 1928 में हुए सर्वदलीय सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की, जिसमें बिहार के साइमन कमीशन का पूर्ण बहिष्कार करने का निर्णय लिया गया था? ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। थोड़ा सा रिलैक्स रहो, कूल रहो, दो दिन बाद एग्जाम में स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा हंसी मजाक रखिए आराम से, बहुत स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है। 1928 में आपको अध्यक्षता किया गया किसके लिए? साइमन कमीशन के पूर्ण बहिष्कार के लिए, है ना, साइमन कमीशन के पूर्ण बहिष्कार के लिए। इसमें अध्यक्षता किसने किया था? तो सर अली इमाम जी के द्वारा इसकी अध्यक्षता आपको की गई थी। ध्यान रखिएगा 1928 में। 27 में मैनिफेस्टो का साइन हुआ था 16 नवंबर को, जिसमें मजरूल हक जी ने साइन नहीं किया था, बाकी इन, इनके द्वारा और बहुत सारे लोग थे, और यह अध्यक्षता आपको।
हाँ जी, साहिर अली इमाम। साइमन कमीशन के पटना आने से कुछ दिन पूर्व 6 दिसंबर 1928 को बिहार प्रांतीय सम्मेलन पटना में हुआ था। तो आपसे एक क्वेश्चन आपके क्वेश्चन में ही है, आपका एक और क्वेश्चन आपके क्वेश्चन में ही है, वो क्या है कि 6 दिसंबर 1928 को बिहार प्रांतीय सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो पटना हुआ था। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? बोलिएगा फटाफट। यस, अनुग्रह नारायण सिंह, बहुत बढ़िया, Anugrah Narayan Singh is the right answer. Bihar में राजनीतिक पीड़ित दिवस कब मनाया गया? ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। राजनीतिक पीड़ित दिवस 15 अगस्त 1928 को, 10 अगस्त 1929 को, 10 अगस्त 1930 को या 10 अगस्त 1931 को। पटना में आपको बिहार में राष्ट्रीय पीड़ित दिवस कब मनाया गया? तो ध्यान रखिएगा 10 अगस्त 1929 को मनाया गया था, साइमन कमीशन के विरोध के बाद, 10 अगस्त 1929, है ना। यस, बहुत बढ़िया। साइमन कमीशन पटना कब आता है? चलो ये तो आसान सा प्रश्न है, ये तो गलत नहीं होना चाहिए। साइमन कमीशन पटना कब आए थे? <coughs> सॉरी, ध्यान रखिएगा साइमन कमीशन पटना आते हैं 12 दिसंबर को, ये तो सभी को याद रहता है। और 6 को आपको क्या हुआ था? प्रांतीय सभा हुआ था, जिसके आपको यहाँ पर पटना में अनुग्रह नारायण सिन्हा का। क्लियर, 6 दिन पूर्व। बिहार में साइमन कमीशन के बहिष्कार के संयोजक कौन थे? मतलब किसने आपको उनका खाका खींचा कि हम लोग ऐसे ऐसे काम करेंगे, ऐसे ऐसे चीजों को करेंगे, बताइएगा। The convener of the boycott of the Simon Commission in Bihar was Devaki Nandan is the right answer. Devaki Nandan is the right answer. सभी आंसर बहुत करेक्ट है क्योंकि है इम्तियाज अहमद से, पता ही आप लोग को इम्तियाज अहमद की कितनी वैल्यू है ना। बिहार प्रांतीय सम्मेलन का 28वां सम्मेलन कहां पर हुआ था? मुंगेर में हुआ था, सभी को पता है, है ना। सॉरी, बिहार प्रांतीय सम्मेलन का 28वां सम्मेलन मुंगेर में हुआ था, जिसमें क्या निर्णय लिया गया था बताइएगा। आसान सा प्रश्न है, टेलीग्राम को फॉलो कर लीजिए, आप लोग को सारे अपडेट वहीं पर दिखेंगे। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सभी लोग लाइक शेयर कीजिए भाई सभी लोग।
ध्यान रखिएगा सभी था, इसमें ई, डी या ई दोनों कर सकते हो। स्वाधीनता का प्रतिपादन करना, कांग्रेस को अनुशंसा किया गया कि 1 जनवरी 1930 को हम लोग क्या करें, पूर्ण स्वाधीनता दिवस मनाएं, बट 26 तारीख को मनाया गया था, 26 जनवरी को। वायसराय की 31 अक्टूबर की घोषणा की निंदा की गई थी। चलिए, अखिल भारतीय चरखा संघ का उद्घाटन किसने किया था? क्वेश्चन है, अखिल भारतीय चरखा संघ का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? गांधी जी के द्वारा, राजेंद्र प्रसाद के द्वारा, मजरूल हक जी के द्वारा, चितरंजन दास के द्वारा। क्या मेरा चैनल पे? अरे ये भी मेरा ही चैनल है, कोई बात नहीं, जाननी चाहिए, जानकारी आगे बढ़नी चाहिए, चाहे मेरा चैनल हो, अनअकैडमी हो, ये भी तो हमारा ही है ना। गांधी जी, चलिए, कौन सा स्थान गांधी जी के शब्दों में तीर्थ स्थान था? इनमें से किस स्थान को गांधी जी ने तीर्थ स्थान कहा था? बताइएगा तो फटाफट सभी बच्चे। बहुत बढ़िया, ध्यान रखिएगा जीरा देखो राजेंद्र प्रसाद का आपको यहाँ पर जन्म स्थल, इसलिए इसको तीर्थ स्थान कहा था। जब गांधी जी बिहार के दौरे पे थे ना, तो आपको इसको तीर्थ स्थान कहा था। ये ये गांधी होगा, चरखा संघ की स्थापना। इनको इस काम सौंपा गया था, इसको इनको नागपुर का जो अधिवेशन हुआ था ना, आ, उसमें ये काम सौंपा भी गया था कि इनको ये सब करने के लिए। चलिए बताइएगा, इनकी इसके शब्द में आधुनिक तीर्थ स्थान किसको कहा गया? आधुनिक तीर्थ स्थान चंपारण को, पटना को, शाहाबाद को, दरभंगा को। बताइएगा कौन सा जिला महात्मा गांधी के शब्दों में आधुनिक तीर्थ स्थान? तो दरभंगा को यह बात कही गई थी। किसको भैया? तो दरभंगा को, है ना। अपने जनवरी 1927 के बिहार दौरे में गांधी जी ने दास स्मारक अधिकोष की, आपको ध्यान रखिएगा, दास मेमोरियल फंड का आपको बनाया था। बताइए तो उसमें कितनी राशि इकट्ठी हो गई थी? तो ये कब बनाया था? तो 27 में, जब बिहार के दौरे पे थे। दास स्मारक अधिकोष, क्वेश्चन यहां से समझिएगा कि कैसे पकड़ाता है। तो दास स्मारक अधिकोष किसने बनाया? गांधी ने बनाया। आपको कब बनाया? 1927 बनाया। कितनी राशि थी? तो 40,685, है ना। महात्मा गांधी के रचनात्मक कार्यक्रमों में खादी का कार्यक्रम भी महत्वपूर्ण था। बिहार में खादी का कार्यक्रम आरंभ हुआ कब से? क्वेश्चन है, महात्मा गांधी के रचनात्मक कार्यक्रमों में खादी का कार्यक्रम भी काफी महत्वपूर्ण था। बिहार में खादी का कार्य आरंभ हुआ था कब से? बहुत बढ़िया, 20 से ही हुआ था।
मधुबनी में एक खादी उत्पादन केंद्र की स्थापना की गई थी, किसके द्वारा? मधुबनी में, ध्यान रखिएगा इस वर्ड को, मधुबनी में खादी उत्पादन केंद्र की स्थापना की गई थी किसके द्वारा? मोहम्मद जुबैर, गजाधर प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद, श्री राम विनोद सिंह। ध्यान रखिएगा, तो मधुबनी में जो खादी उत्पादन केंद्र की स्थापना की गई थी वो आपको श्री राम विनोद सिंह के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अखिल भारतीय चरखा संघ की बिहार शाखा का मुख्यालय कहाँ पर नहीं रहा है? कभी भी नहीं रहा है। ध्यान रखिएगा आप लोग एग्जामिनेशन में भी यही करना है, जब भी आपको नहीं रहा है, असत्य है, सुमिलित नहीं है, कौन सा सही है, उसको ऐसे घेर देना है ताकि आपको ध्यान रहे कि आपने कौन से क्वेश्चंस को यहाँ पर सही कर रहे हैं, कौन से क्वेश्चन को सही नहीं कर रहे हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो राइट आंसर इज भागलपुर कभी नहीं रहा है, पहले पटना था, देन मधुबनी, देन आपको आपको मुजफ्फरपुर, देन मधुबनी, भागलपुर कभी नहीं रहा, ठीक है। चरखा का कपड़ा का केंद्र बना है, चरखा का नहीं। बिहार में खादी की काफी प्रगति किसके नेतृत्व में हुई थी? खादी की प्रगति किसको कार्य सौंपा गया था? ध्यान रखिएगा, जब गांधी जी गए थे तो खादी को इंपॉर्टेंस दिया गया था कि खादी को चीजों को लेकर आगे बढ़ना है। यह कार्य किसको सौंपा गया? ध्यान रखिएगा, यह जो कार्य है बिहार में राजेंद्र प्रसाद जी को सौंपा गया था और कहा गया था कि आपको यह कार्य करना है। ध्यान रखिएगा, अब हमारा वाईटी सेशन अब यहीं पर रहेगा, मतलब कि अभी तो अभी क्लास चलेगा, अभी तो है अस्सी क्वेश्चन है, वो कल फिर नहीं, अब नहीं, ठीक है। अब आप लोग, क्योंकि मैं करूंगा तो आप लोग ऑनलाइन आ ही जाओगे, आप लोग को नहीं रहना है। आप ध्यान रखिएगा इस चीज़ को कि अब आप लोग खुद भी अपना करो, अब तो ट्रैवलिंग भी करोगे। कल पाँच सात मिनट का सेशन लूँगा कि कैसे चीज़ों को अंतिम समय में करेंगे हम लोग यहाँ पर, ठीक है। अगस्त नाइनटीन ट्वेंटी इक्कीस की यात, बिहार यात्रा के दौरान गांधी जी को किस जगह के नागरिकों ने अभिनंदन पत्र दिया था? ये डेट को याद रखिएगा भैया। यस, इसी पे खादी मॉल जो पूर्णिया <coughs> वगैरह बनाया जा रहा है, ध्यान रखिएगा, बिहार शरीफ के लोगों ने इनको अभिनंदन पत्र दिया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। यस, सत्यनारायण लाल संबंधित है किससे? बक्सर से, मोतिहारी थे, हाजी मोतिहारी से, हाजीपुर से या दरभंगा से? बेंगलोर परसों जाएंगे सैटरडे को। सब आप लोग को जानकारी रहता है नहीं कि सर लोग बेंगलोर जा रहे हैं, सर लोग ये करें, कहाँ से मिलता है भैया सब जानकारी तुम लोग को। चलो, राइट आंसर इज बक्सर।
बिहार में असहयोग आंदोलन के विदेशी वस्त्र बहिष्कार कार्यक्रम पर कहां विशेष ध्यान दिया गया? बिहार में असहयोग आंदोलन के विदेशी वस्त्र बहिष्कार कार्यक्रम, ध्यान रखिएगा, विदेशी वस्त्र बहिष्कार बिहार में कहां पर, तो वहीं पर हो सकता है जहां पर आपको वस्त्र बहुत बनता है, तो भागलपुर में यह किया गया था, ध्यान रखिएगा भागलपुर में, है ना। आंदोलन के विदेशी वस्त्र बहिष्कार असहयोग आंदोलन के दौरान प्रिंस ऑफ वेल्स की भारत बिहार पटना यात्रा कभी, भारत नहीं पटना है, ध्यान रखिएगा, पटना यात्रा कब हुई थी? हाँ जी संजीव जी, चलिए क्वेश्चन बताइएगा, असहयोग आंदोलन के दौरान प्रिंस ऑफ वेल्स की आपको जो यात्रा की गई थी पटना में कब की गई थी? 19 से 20 दिसंबर, 22 से 23 दिसंबर, 19 से 20 दिसंबर 20 या 22 से 21 दिसंबर 20, बताइएगा फटाफट। एक मिनट रुकिएगा तो वन सेकेंड तब तक कीजिए तो कोई आया, वन सेकेंड। चलिए कहाँ गया क्वेश्चन? क्वेश्चन ये ध्यान रखिएगा, बिहार कौमी सेवक दल की स्थापना कब हुई थी? बिहार कौम <coughs> कौमी सेवक दल, दल की स्थापना 27 नवंबर 21, 22, 20, 23, ध्यान रखिएगा 27 नवंबर सबका है, 21 इज द राइट आंसर, 21, ठीक है, कौमी दल का स्थापना 21 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसान समाचार के संस्थापक कौन थे? पत्रिका है किसान, किसान समाचार के संस्थापक स्वामी स्वरूपानंद जी, स्वामी श्रद्धानंद जी, राजेंद्र प्रसाद या विद्यानंद, बताइएगा कौन है?
बहुत बढ़िया, right answer is Swami Vidyanand, Swarupa नहीं, विद्यानंद जी थे, ध्यान रखिएगा। यही सब क्वेश्चन है ना, मैं इसलिए इसमें मिसलेनियस लिखवाया था कि ये सब अंतिम में जनरली बच्चे छोड़कर जाते हैं ये सब कुछ क्वेश्चन। बिहार में असहयोग आंदोलन के दौरान बापू तारापद बनर्जी पर किस नाम से, बापू तारापद बनर्जी जी किस से संबंधित है? तो सबसे पहले ध्यान रखिएगा असहयोग आंदोलन से संबंधित है। किस नाम से इश्तिहार छापे थे कि इन पर अभियोग का मुकदमा चला गया था, बताइएगा किस नाम से इश्तिहार छापे थे? पीरितिया, फिरंगिया, विदेशिया या अंग्रेजों स्वराज दो। ध्यान रखिएगा बापू तारापद बनर्जी असहयोग आंदोलन से ये विदेशिया अखबार छापे थे और अंग्रेजों के खिलाफ खूब बोलते थे, जिसके लिए इन पर आपको मानहानि का भी आपको यहाँ पर मुकदमा चला था। ध्यान रखिएगा इनको पर काफी आपको विवाद। Bidesiya is the right answer. इनका नाम याद रखिएगा बापू तारापद बनर्जी जी, असहयोग आंदोलन से संबंधित घटना है यह। बिहार में कौन सा जिला असहयोग आंदोलन का सबसे बड़ा केंद्र था? ध्यान रखिएगा सबसे बड़ा केंद्र बिहार में असहयोग आंदोलन, ध्यान रखिएगा Muzaffarpur is the right answer. वैसे भी आप लोग का लॉन्ग आंसर वाला कंसेप्ट यहाँ पर देखिए पूर्व आगे बढ़ रहा है। Muzaffarpur is the right answer. Bihar में कहां पर 1922 में झंडा झंडा से संबंधित विवाद हुआ था? क्वेश्चन है बिहार में कहां पर 1922 में झंडा से संबंधित विवाद हुआ था? मुजफ्फरपुर, भागलपुर, आरा या पटना? ध्यान रखिएगा Bhagalpur is the right answer. Bhagalpur में यह विवाद हुआ था, ठीक है, ध्यान रखिएगा 1922 में झंडा विवाद भागलपुर। वैसे झंडा विवाद बहुत जगह था, ठीक है, भागलपुर में हुआ था, जमुई में भी हुआ था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। पटना विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? 16 में, 17 में, 18 में, 19 में। पटना यूनिवर्सिटी, ध्यान रखिएगा बिहार का पहला यूनिवर्सिटी भी था यह। टेलीग्राम को फॉलो कर लीजिए जो बच्चे टेलीग्राम में नहीं है। ध्यान रखिएगा 1917 पटना विश्वविद्यालय। तो इसी बात पे बताइए हाई कोर्ट कब हुआ था? तो ध्यान रखिएगा 1916 हाई कोर्ट। ये ऑलवेज दोनों में कंफ्यूजन रहता है और दोनों ऑप्शन में भी होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बिहार में सबसे पहले स्थापित विश्वविद्यालय का नाम बताइए। अभी जस्ट बताया मैंने कि बिहार में जो पहला विश्वविद्यालय बना था 1917 में पटना विश्वविद्यालय, उसके बाद मगध बना था, ठीक है, ध्यान रखना। A is the right answer. Bihar में कब आपको होम रूल लीग स्थापित किया गया था? होम रूल लीग सभी को पता होगा, लेकिन बिहार में कब स्थापित किया गया था चलिए बताइए सभी लोग फटाफट।
अरे वो नालंदा इतिहास की बात नहीं हो रही है, इतिहास की बात नहीं हो रही है, वर्तमान में। चलिए बहुत बढ़िया, राइट है दिसंबर 16 दिसंबर 16। बिहार में होम रूल आंदोलन के संस्थापक कौन थे? बिहार में होम रूल आंदोलन के संस्थापक कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा, मजरूल हक जी, एनी बेसेंट या फिर राजेंद्र प्रसाद। बिहार में होम रूल आंदोलन के संस्थापक कौन थे? चलिए फटाफट बताइए सही बच्चे, आसान सा प्रश्न है ये सब। मजहरुल हक जी आपको यहाँ पर संस्थापक थे, होम रूल आंदोलन को लीड भी किए थे, है ना। होम रूल आंदोलन के दौरान श्रीमती एनी बेसेंट पटना आई थी, कब आई थी? ध्यान रखिएगा, एनी बेसेंट आपको जब पटना आई थी, हालांकि होम रूल आंदोलन जब बहुत ज़्यादा सक्रिय नहीं था उस समय वो पटना आई थी, है ना। आपको ध्यान रखिएगा नाइनटीन ट्वेंटी, नाइनटीन एटीन में आई थी, एक बार 18 अप्रैल को आई थी और एक बार 25 जुलाई को आई थी। इसके पहले ही आपको थोड़ा सा डाउन हो गया था, क्योंकि इससे पहले 1917 में ही एक आपको घोषणा किया गया था मॉन्टेग्यू के द्वारा। तो वही मॉन्टेग्यू घोषणा जो हम लोग पढ़ते हैं उसमें कहा गया था कि हम लोग दे देंगे स्वशासन जब लगेगा कि आप लोग उसके लायक है। उसके बाद थोड़ा सा डाउन हो गया था, फिर भी एक्टिव था। उसके बाद असहयोग आंदोलन के दौरान फिर एकदम निष्क्रिय हो गया था। बाद में तिलक और एनी बेसेंट का वो मिल भी गया था, है ना। तो ध्यान रखिएगा डी पच्चीस अठारह अप्रैल और 25 जुलाई 1918 को वो पटना आई थी। सॉरी। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में सबसे पहले भाग लिया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में सर्वप्रथम भाग लिया था? गया, बांकीपुर, फैजपुर, मद्रास। क्वेश्चन है पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कांग्रेस के किस अधिवेशन में सर्वप्रथम भाग लिया था? ध्यान रखिएगा Bankipur is the right answer. Bankipur में सबसे पहले भाग लिया था। Clear. Patna home rule league के किस नेता ने विजयदशमी के दिन भारत माता की पूजा प्रारंभ करने का विचार रखा था? यह चीज ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन यहां पर अलग भी आता है। कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार भाग लिया था? बांकीपुर। क्वेश्चन पूछता है कि पहली बार कब अध्यक्षता की थी? तो लाहौर, ठीक है, लाहौर 1929 को अध्यक्षता पहली बार की थी, फर्स्ट टाइम। हालांकि इस समय भी गांधी के द्वारा ही दिया गया था इनको। और बांकीपुर में पहली बार ये कांग्रेस के अधिवेशन में आए थे, मतलब कि शामिल हुए थे, ध्यान रखिएगा। पटना होम रूल लीग के किस नेता ने विजयदशमी के दिन भारत माता की पूजा प्रारंभ करने का विचार रखा था? सभी लोग लाइक कर दीजिए session को, शेयर कर दीजिएगा।
बहुत बढ़िया, ध्यान रखिएगा, right answer is Rai Puran Chandra ji. ये कौन थे? तो ये पटना होम रूल के एक्टिव आपको रहता है, हालांकि कुछ दिन बाद ही इनको वो हो गया था, बट ध्यान रखिएगा। यस, बहुत बढ़िया, C is the right answer. ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप लोग को सबसे पहले एक चीज़ यहाँ पर दिखाना है कि unacademy आपके लिए ला रहा है, यानी पीटी आपका बारह तारीख है। उसके बाद आप लोग चाहें तो तीन बैचेज हैं, सिक्सटी नाइन वालों के लिए भी है, सिक्सटी नाइन सेवेंटी वालों के लिए भी है और सिक्सटी नाइन सेवेंटी वालों के लिए भी है। कहने का मतलब ये है कि जो सिक्सटी नाइन सेवेंटी दे रहे हैं उनके लिए फाउंडेशन बैच आ रहा है, जब बेसिक बैच, अभी और क्वेश्चन है, पचासी क्वेश्चन है टोटल। फाउंडेशन बैच आपको उनके लिए आ रहा है, जो आप लोग खरीदिएगा तो बहुत ही सस्ते में भी आप लोग जाइएगा तो उसको फोर्टी थ्री हंड्रेड में खरीद सकते हैं। इसके अलावा सिक्सटी एट मेंस के लिए दो बैचेज आपको unacademy की तरफ से आ रहा है। पहला बैच आपको आ रहा है जीएस पेपर वन निबंध के साथ, यानी एसए के साथ। सिर्फ इस बैच को खरीदना है तो जस्ट आपको चौबीस सौ निन्यानवे पे करना होगा। सभी में एक कोड अभी से ही लिख लीजिए, इस कोड को पे करना होगा, मतलब इसको डालकर अप्लाई करना होगा प्रमोशन में। तुरंत आपको इसमें से भी दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, मतलब पचास परसेंट तो है, इसमें से मिल जाएगा। कैसे लेना है तो आप लोग यदि अपना ऐप देख रहे होंगे ना, तो यहाँ पर देखिएगा आएगा होम, कम्युनिटी, स्टोर और मी, तो स्टोर पर क्लिक कीजिएगा, ठीक है। जैसे ही स्टोर पर क्लिक करोगे ना तो ऐसे आ जाएगा। यदि जीएस पेपर टू का केवल चाहिए हिंदी मेंस के साथ तो जस्ट आपको पे करना होगा थ्री थाउजेंड। यदि आपको लगता है कि मुझे सब कुछ, मतलब मैं सब कुछ पढ़ूंगा, सिक्सटी नाइन का भी करना है, तो आप जो है सबसे जो जिसको हम लोग कहते हैं जो ओवरऑल परचेज कर लीजिए, जो कि बारह महीने का लगता है सिर्फ नाइन थाउजेंड, यानी नाइन थाउजेंड में आप ये भी पढ़ सकते हैं, ये भी पढ़ सकते हैं, ये भी पढ़ सकते हैं, आगे आने वाले एक साल तक सभी बैचेस पढ़ सकते हैं। तो वो जरूर ले लीजिएगा। कोड ध्यान, ध्यान रखिएगा, अभय लाइव रखिएगा अपने जहन में, दस परसेंट का डिस्काउंट किसी मित्र को भी शेयर करना होगा तो कर दीजिएगा। तो इतने सस्ते बैच पहली बार आपको आएगा यहाँ पर unacademy में, सिर्फ ढाई हज़ार तीन हज़ार में पहली बार, ठीक है। चलिए, ब्रह्म समाज के संस्थापक राजा राम मोहन राय ने फारसी शिक्षा कहाँ से ग्रहण की थी? श्वेता मैम, श्वेता मैम जो ऐसे एक्सपर्ट है उनसे पढ़िए ऐसे। भागलपुर, पटना, मिथिला या दिल्ली, ध्यान रखिएगा जो ब्रह्म समाज के यानी राजा राम मोहन राय जी पटना आए थे फारसी, आपको पता ही होगा कि कई बार कई लैंग्वेज के आपको ये थे, बहुत लैंग्वेज इनको आता था, है ना। प्राचीन बिहार के मिथिला से संबंधित थे कौन? प्राचीन बिहार में मिथिला क्षेत्र से कौन कौन संबंधित थे? गौतम थे, याज्ञवल्क्य थे, लक्ष्मीधर थे, उपयोग सभी ध्यान रखिएगा। अगर आएगा विद्यापति वगैरह सब इसी से संबंधित थे, सब मिथिला क्षेत्र थे। मिथिला बहुत आपको बहुत दिया है लोगों को हमारे भारत में, है ना, साहित्य के क्षेत्र में, आर्ट के क्षेत्र में।
कृतिमाला कृति पताका के रचनाकार विद्यापति का संबंध किस क्षेत्र से है? कृतिमाला कृति पताका जो रचनाकार हैं विद्यापति, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि विद्यापति ने इसको लिखा है कृतिमाला कृति पताका, ठीक है। किस क्षेत्र से? तो मिथिला से, या उनके शासन के संबंधित जो राजा थे उस समय की उन्हीं पर लिखा गया था यह पुस्तक, ध्यान रखिएगा। Right answer is Mithila. Hindi के प्रसिद्ध साहित्यकार भारतेंदु हरिश्चंद्र की समस्त कृतियां प्रकाशित हुई थी किसमें? बताइएगा सभी लोग। क्वेश्चन है, हिंदी के प्रसिद्ध साहित्यकार भारतेंदु हरिश्चंद्र की समस्त कृतियां किस प्रेस से प्रकाशित होती थी? Saraswati press, Searchlight press, Khadag Vilas press या रहमानी प्रेस? ध्यान रखिएगा, right answer is Khadag Vilas press. Khadag Vilas press से इनकी सभी कृतियां आपको क्या होती थी? छपता था। बिहार के साहित्यकार कौन है? रामधारी सिंह दिनकर जी हैं, गोपाल सिंह नेपाली जी हैं, पंडित रामावतार शर्मा है, कुमार विमल है। बताइएगा कौन से साहित्यकार है यहाँ पर? The literature of Bihari, Bihar के। ध्यान रखिएगा सभी हैं, ऑल। हालांकि कुमार विमल कवि थे, ये सभी लिटरेचर यहाँ पर जितने भी साहित्यकार थे ये लोग, मतलब आपको कई सारे नोवेल वगैरह लिखे, ये कविता के एक्सपर्ट थे विमल जी, है ना। बहुत बढ़िया, राइट आंसर is a. Hindi कविता क्षेत्र से संबंधित बिहार के कौन कौन हैं? क्वेश्चन है, हिंदी कविता क्षेत्र से संबंधित बिहार के कौन है? कुमार विमल है, डॉक्टर वचन कुमार है, डॉक्टर सुमन सरीन है, रामधारी सिंह दिनकर जी हैं। कौन है? चलिए आंसर बताएगा सही बच्चे फटाफट। ध्यान रखिएगा अगेन सभी लोग हैं कविता के expert, is the right answer E, सभी लोग हैं। ध्यान, मैं ये सब क्वेश्चन इसलिए डाला हूं ना, यदि आप रामधारी सिंह दिनकर को जानते हैं, विद्यापति को जानते हैं, लक्ष्मीधर को जानते हैं, लेकिन पूछते गोपाल सिंह नेपाली कौन थे, पंडित रामावतार शर्मा कौन थे, कुमार विमल कौन थे, वचन देव कौन थे, सुमन, ये ध्यान रखिएगा ये सभी साहित्यकार कवि कवि लोग हैं, बिहार से संबंधित है। देने का ये सब क्वेश्चन यही है, ये नहीं कि यहाँ पर ई मान रहे तो चलिए आपका आंसर सही हो जाएगा, नहीं, आपको नहीं पता था इनके बारे में गोपाल सिंह, ये आप लोग को ये सब चीज़ों को ध्यान रखना होगा कि जब क्वेश्चन इस प्रकार से आए ई तो आप मार दिए, लेकिन अच्छा गो, गोपाल सिंह नेपाली भी बिहार के थे, अच्छा साहित्यकार ही थे, लिख लो भाई, रामावतार सिंह भी यही थे, अच्छा, तो ऐसे करके चीज़ों को नोट किया जाता है क्वेश्चन बाय क्वेश्चन। बिहार के प्रसिद्ध उपन्यासकार हैं श्री नागार्जुन जी, फणीश्वरनाथ रेणु जी, रॉबिन शॉ पुष्कर या फिर रामधारी सिंह दिनकर।
Again all, again all. चलिए, भोजपुरी भाषा की विश्व प्रसिद्ध कृति विदेशिया के रचनाकार कौन है? हंड्रेड परसेंट का आंसर बताइएगा सभी लोग, हंड्रेड परसेंट दीजिए, कमेंट में कोई आंसर नहीं करेगा। चलिए, अरे तुम लोग कमेंट में क्या चैटिंग कर रहे हो कि फलना जगह कैसे जाए, चिलना जगह कैसे जाए, ट्रांसपोर्ट कैसा है, तो वहाँ से जूट से स्वागत किया जाए, तो वहाँ पर दो किलोमीटर वहाँ से बस से चल जाना, तो लोग मतलब यहाँ गपियाने पहुँचे हो क्या? Right answer is Bhikhari Thakur ji. सबका कमेंट देख रहा हूँ। भोजपुरी का जन कवि किसे कहते हैं? चलिए, भोजपुरी का जन कवि किसको कहते हैं बताइएगा आप सर। हाँ, इनको भोजपुरी का शेक्सपियर भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा। Right answer is Bhikhari Thakur. Bhikhari Thakur ji इनको भोजपुरी का शेक्सपियर भी कहते हैं, महाजनक के कवि भी कहते हैं। विदेशिया के कारण बहुत फेमस हुए थे, है ना, विदेशी के कारण आपको काफी फेमस हुए थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को 9 अगस्त 1942 को गिरफ्तार करके भेजा गया था। ध्यान रखिएगा, कभी-कभी यह डेट पूछ देता है कि कब भेजा गया था, तो 9 अगस्त को क्यों, जब अगस्त क्रांति शुरू हुई थी ना, तो उसी दिन सभी को कर लिया गया था। 32 को यहाँ पर एक ऑपरेशन जीरो लगाया गया था, जीरो आया था। ऑपरेशन जीरो के तहत जितने भी बड़े-बड़े आपको नेता थे पूरे भारत में, सबको गिरफ्तार कर लिया गया था। किसी को हिमाचल में, किसी को मुंबई के जेल में, महाराष्ट्र के जेल में, बिहार में, यूपी में, हर पूरा जेल भर गया था। ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसलिए गांधी जी को ये पहले ही पता था कि ऐसी चीज़ घटना होती है, इसलिए पहले ही उन्होंने कह दिया था सभी अपने लोगों को क्या करेंगे, नेतृत्व तो खुद करेंगे। Bankipur is the right answer, Bankipur is the right answer. Bharat छोड़ो आंदोलन के दौरान किसने सरकारी नीति के विरोध में महाधिवक्ता के पद से त्याग पत्र दे दिया था? क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान किसने सरकारी नीति के विरोध में महाधिवक्ता यानी एडवोकेट जनरल के पद से त्यागपत्र दे दिया था? ट्रेन मिस हो गया है। अरे ये सब क्या कर दे रहे हैं भाई आप लोग, ये सब गलती मत कीजिए भाई, फटाफट देखो कोई दूसरा उपाय। Right answer is Ram Baldev Sahay. Bharat छोड़ो आंदोलन के क्रम में पटना सचिवालय गोलीकांड कब हुआ था? क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन के क्रम में पटना सचिवालय गोलीकांड कब हुआ था?
ध्यान रखिएगा आपको 11 अगस्त 1942 को यह गोलीकांड हुआ था और 12 को पूरे पटना में हड़ताल हुआ था। भारत छोड़ो आंदोलन के क्रम में 11 अगस्त 1942 को पटना सचिवालय में पुलिस गोलीकांड में मरने वाले छात्रों की कुल संख्या कितनी थी? बताइएगा। भारत छोड़ो आंदोलन के क्रम में 11 अगस्त 1942 को पटना सचिवालय में पुलिस गोलीकांड में मरने वाले की कुल संख्या कितनी थी? 10, 7, 4 या 2? चलिए आसान सा प्रश्न है, बताइएगा। 7। सबका नाम भी याद रखना होगा आप लोग को, अभी जस्ट आप लोग को नाम याद हो जाएगा। भारत छोड़ो आंदोलन के क्रम में पटना सचिवालय गोलीकांड में शहीद होने वाले निम्नलिखित में से कौन नहीं थे? सातों में से इन चारों में से कौन सा एक नाम नहीं था? क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन के क्रम में पटना गोलीकांड में शहीद होने वाले में कौन शामिल नहीं थे? ध्यान रखिएगा, सीताराम केसरी जी इसमें शामिल नहीं थे, है ना, सीताराम केसरी जी इसमें शामिल नहीं थे। सबसे पहले 11 अगस्त को हुआ था, दोपहर में हुआ था। जिलाधिकारी कौन थे? आर्थर थे, इसको भी ध्यान रखिएगा। कौन कौन थे इसमें आप लोग को याद रखना होगा। उमा, रामा, सतीश, जगपति, देवीपद, राजेंद्र सिंह, राम गोविंद, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब ये मत कहिए कि सर आप रिस्पेक्ट से बात नहीं करते हैं, बस याद करने का मैं ये बता रहा हूँ, ठीक है। रामानंद जी थे, राम गोविंद जी थे, उमाकांत भी थे, देवी भी थे, राजेंद्र सिंह थे, सतीश प्रसाद थे, जगपति कुमार थे। और मैं एक दिन यूट्यूब का क्लास में कोई बच्चा कहता है कि सर आप शिव क्यों बोले, आगे भगवान लगाइए, लास्ट में जी लगाइए। अरे यार, पढ़ाई के क्रम में निकलता है, कोई इंटेंशन किसी का <laughs> नहीं होता है कि वो किसी का वो करे। अब आप भक्त है तो सामने वाला भक्त है या नहीं है, आस्तिक है कि नास्तिक है, आप इसकी चीज़ को मत किया करें, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा ये सब। उमाकांत प्रसाद, राम नंद, राम सिंह, नंद सिंह, सतीश प्रसाद झा, जगपति कुमार, देवीपद, राजेंद्र सिंह, राम गोविंद सिंह। हम्म, राजेंद्र सिंह तो हैं ही, राम सीता केसरी ये नहीं थे। राजेंद्र सिंह क्या? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की बहन का नाम क्या था? राम प्यारी देवी था, सरस्वती देवी था, प्रभा देवी था या भगवती देवी था? क्वेश्चन है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की बहन का नाम क्या था? उनका नाम ध्यान रखिएगा, भगवती देवी इनकी बड़ी बहन थी, है ना। 25 जनवरी को इनका देहांत हो गया था भगवती सिंह की। जगत नारायण लाल जी को किस जेल में रखा गया था? जगत नारायण लाल जी को किस जेल में रखा गया था? Bankipur jail, camp jail, Bhagalpur jail या हजारीबाग जेल? चलिए फटाफट बताइए सभी बच्चे, जगत नारायण लाल को किस जेल में भेजा गया था? Bankipur jail, camp jail, भगवा भागलपुर जेल या हजारीबाग जेल? ध्यान रखिएगा, right answer is Bankipur jail में भी इन्हीं को, इनको भी बांकीपुर जेल में रखा गया था। यस, बहुत बढ़िया, बांकीपुर जेल, बांकीपुर जेल। अगस्त 1942 में कहाँ विमान दुर्घटनाग्रस्त हुई थी जिसमें दो सवार विमान चालकों को लोगों ने मार दिया था? अब सोचिए कि ये दो विमान चालक थे, इनकी किस्मत क्या होगी। एक तो दुर्घटनाग्रस्त, दुर्घटनाग्रस्त में कैसे बच गए दोनों, दोनों बचे, उधर से आदमी आए, मार फाइटा फाइटी मार दिए इनको। इसके पीछे रीजन था, इसके पीछे रीजन था कि ये विमान क्या काम करता था, ये लोग समाचार पत्र जो होते थे ना वो लाते थे दिल्ली वगैरह से फटाफट, और जो आ, बिहार बिहार के यानी क्रांतिकारी के विरुद्ध चीज़ें होती थी उसको प्रमोट वगैरह करते थे। तो लोग गुस्से में थे इन लोगों के, क्योंकि समाचार पत्रों के माध्यम से भी, इसी कारण से आपको काफ़ी मतलब ये जो विमान से ये लोग गतिविधियां कर रहे थे वो आपको भारत के खिलाफ करते थे, ठीक है। ये मुंगेर की घटना है। आज़ाद दस्ता का गठन हुआ था किस चीज़ के लिए? आज़ाद दस्ता का गठन हुआ था अंग्रेजों की हत्या करने के लिए, तोड़फोड़ की कार्रवाई के लिए, युद्ध कार्यों में सरकार को बाधा पहुंचाने के लिए, या बी एंड सी। ध्यान रखिएगा 64 is the right answer, B and C. हत्या हत्या कभी नहीं था इन लोगों का, हिंसा हत्या आज़ाद दस्ते का काम कभी भी नहीं रहा है, ठीक है। तोड़फोड़ करना, युद्ध कार्य में सरकार को बाधा पहुंचाता, नुकसान पहुंचाना, उनके क्षेत्र पर छापामारी करना, परेशान करना, ये सब था, हत्या वगैरह नहीं था, ये ध्यान रखिएगा। नेपाल में आपको किया था राजविलास जंगल, है ना, जयप्रकाश नारायण। भारत छोड़ो आंदोलन में बिहार में कौन सा दल सक्रिय था? भारत छोड़ो आंदोलन में या भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इन चारों में से कौन सा दल सक्रिय था? रामदयालु दल, सिया राम दल, राजेंद्र दल या जयप्रकाश दल?
बहुत बढ़िया, राइट आंसर है सिया रामदल। Right answer is Siya Ramdal is the right answer. बहुत बढ़िया। बिहार के लिए गठित आजाद परिषद, ध्यान रखिएगा आजाद परिषद, सिया रामदल, ये सभी क्या थे? जो ऐसा काम आपको आजाद ये कर रहे थे ना, आ, क्या नाम है, आजाद दस्ता, वैसा ही काम इन लोग का भी था। चाहे वो सिया रामदल हो, चाहे वो आजाद परिषद हो, सबका काम यही था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आजाद परिषद सूर्यनारायण सिंह, आजाद परिषद सूर्यनारायण सिंह, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बिहार में बहुचर्चित गंगाजल घटना घटी थी कब? 1980 में, 89 में, 83 में या 90 में? गंगाजल मूवी तो देखी ही होंगे आप लोग। बिहार में बहुचर्चित गंगाजल की घटना आपको कब घटी थी? 90, 80 में, 89 में, 83 में या 90 में? ध्यान रखिएगा, राइट आंसर इज 80 में। 1980 की घटना है गंगाजल। महात्मा गांधी सेतु पुल का उद्घाटन कब हुआ था? 80 में, 82 में, 89 में या 85 में? महात्मा गांधी सेतु पुल जो है ना, उसका उद्घाटन। सभी लोग फॉलो कर दीजिए, लाइक कर दीजिए भाई session को। राइट आंसर इज बेरासी, बेरासी, बेरासी में आपको हुआ था। बिहार में अक्टूबर 1989 को सांप्रदायिक दंगे हुए थे, कहाँ पर? एक सबसे पहले तो ये डेट याद रखिएगा, ये भीषण सांप्रदायिक दंगा था, आपको कहाँ पर हुआ था? पटना में, सिवान में, पश्चिम चंपारण में, भागलपुर में। पटना में, सिवान में, चंपारण, भागलपुर, ध्यान रखिएगा भागलपुर। बिहार में डीएम जी कृष्णय्यन हत्याकांड की घटना घटी थी कब? बिहार में डीएमजी आपको कृष्णय्यन हत्याकांड की घटना कब घटी थी? <coughs> 90 में। ध्यान रखिए ये घटना आपको दिसंबर 1994 में घटी थी, दिसंबर 1994 की घटना है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बताइएगा फटाफट, बिहार के जहानाबाद में जेल लूटने की घटना कब घटी थी? जहानाबाद में जेल लूट कांड हुआ था बहुत भीषण वाला, यह घटना कब घटी थी बताइएगा सभी लोग। 13 नवंबर 2005, 13 सितंबर 2005, 13 दिसंबर 2005, 13 जनवरी 2006। जहानाबाद जेल कांड 13 नवंबर 2005 है ना, ध्यान रखिएगा।
प्रसिद्ध सहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का जन्म कहाँ हुआ था? प्रसिद्ध सहनाई वादक उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का जन्म, गलत मत कीजिएगा भाई, बताइएगा कौन है यहाँ से। Right answer is Dumraon Buxar. Dumraon Buxar is the right answer. Bihar की पेंटिंग विद्या कौन सी है? इन चारों में से कौन सी विद्या आपको पेंटिंग विद्या जो है जो कि पूरे वर्ल्ड में फेमस है? इन चारों में से किसका संबंध बिहार से है जो कि वर्ल्ड में फेमस है? मधुबनी, श्रीरंगम, पिछवाई या मुगल? ध्यान रखिएगा मधुबनी पेंटिंग है ना, पता ही होगा आप लोग को। मधुबनी पेंटिंग आपको ये डिजाइनदार टाइप का बनता है, है ना, ये पता ही होगा आप लोग को। मैं अभी यहाँ पर बना दूंगा तो रहेगा कि निकल गया ऐसे टाइप का। ये सब मधुबनी पेंटिंग, ये सब आपको डिजाइनदार कपड़ों में यहाँ पर कृति होती है ऐसे। मंजूषा चित्रशैली किस क्षेत्र से संबंधित है? भोजपुर क्षेत्र, अंग क्षेत्र, पाटलिपुत्रा क्षेत्र या नालंदा क्षेत्र? क्वेश्चन है आप लोगों को, मंजूषा चित्र शैली किस क्षेत्र में लोकप्रिय थी? ध्यान रखिएगा अंग क्षेत्र, यानी आज का भागलपुर और मुंगेर। भागलपुर में अभी भी है मंजूषा चित्र शैली। विदेशिया किस राज्य का लोकप्रिय नाट्य नृत्य है? बताइएगा विदेशिया किस राज्य का लोकप्रिय आपको नृत्य है? नाट्य नृत्य मतलब नाटक के द्वारा किया जाता है। ध्यान रखिएगा बिहार का है, विदेशिया बिहार का नाट्य नृत्य मतलब कि नाटक के द्वारा यह नृत्य किया जाता है। बिहार के मिथिला में गाए जाने वाला गीत लगनी राग किस अवसर पर गाया जाता है? देखिए क्वेश्चन में ही आंसर है। बिहार के मिथिला में गाए जाने वाला गीत लग, लगनी राग किसके लिए है? बच्चे के जन्म के अवसर पे, विवाह के अवसर पे, होली के अवसर पे, रामनवमी के। ध्यान रखिएगा विवाह के अवसर पर, लगन से लगनी है ना। अब आप लोग कमेंट में आंसर बताइएगा कि बच्चे के जन्म के समय कौन सा गीत गाते हैं, ध्यान रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सी रचना फणीश्वर नाथ रेणु की नहीं है?
इनमें से कौन सी रचना फणीश्वर नाथ रेणु की नहीं है? कितने चौराहे, विदेशिया, जुलूस या मैला आंचल? ध्यान रखिएगा विदेशिया नहीं है, मैला आंचल, जुलूस एंड कितने चौराहे, है ना। इनको प्रसिद्धि किससे मिली थी भैया? तो मैला मैला आंचल आप लोग पढ़े हैं, नहीं पढ़े तो कभी समय में मिलेगा तो पढ़ लीजिएगा, यदि हिंदी साहित्य के विद्यार्थी होंगे तो पढ़ ही होंगे। बड़ा अच्छा लिखा हुआ है, मतलब एकदम लोकल है, एकदम लोकल लैंग्वेज आपको आता होगा तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है। पूरा म्यूजिक के साथ इसमें आपको ये पूरा बताया गया है, तो यदि नहीं पढ़े तो पढ़िएगा। जुलूस कितने चौराहे भी इन्हीं का है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। भिखारी ठाकुर जी का विदेशिया है तो पता ही होगा। बिहार के किस विद्वान को मैथिल कोकिल के नाम से जाना जाता है? मैथिल कोकिल किसको कहते हैं? फणीश्वर नाथ रेणु को, भिखारी ठाकुर को, विद्यापति को या फिर मंज मिश्र को? बताइएगा। क्वेश्चन है, बिहार के किस विद्वान को मैथिल ठाकुर के नाम, मैथिल कोकिल के नाम से जाना जाता है? विद्यापति जी को, है ना, मैथिल कोकिल। हाँ जी, बुक मिलता है तभी तो, ऐसी थोड़ी ना है। जट जाटिन लोक नाट्य नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? जट जाटिन लोक नाट नाट्य नृत्य कहाँ का प्रसिद्ध है? मध्य प्रदेश, राजस्थान, उड़ीसा या बिहार? ध्यान रखिएगा, ये सब नाट्य नृत्य है, मतलब कि नाटक के द्वारा ये सब किया जाता है, बिहार का है, ठीक है, जट जाटिन। नौ नालंदा महाविहार प्रसिद्ध किसके लिए है? यानी नौ नालंदा अभी का जो आपको महाविहार जो है वो किस इसके लिए प्रसिद्ध है चारों में से? बहुत बढ़िया, ध्यान रखिएगा, पाली स्नातकोत्तर शोध संस्थान रिसर्च सेंटर, ठीक है, Pali post graduate research centre आपको यहाँ पर है। बिहार में द्वैत शासन का प्रारंभ कब हुआ था? क्वेश्चन है, बिहार में द्वैत शासन का प्रारंभ कब हुआ था? 29 दिसंबर 19, 29 दिसंबर 20, 1 जनवरी 20 या 19? बताइएगा फटाफट सही बच्चे। द्वैत शासन हम लोगों ने कल भी पढ़ा था और बताया भी था आप लोगों को कि चार टर्म में आपको द्वैत शासन हुआ था, है ना। हम लोगों ने आपको कल बताया था कि चार टर्म में द्वैत शासन हुआ था। बिहार में यह कब प्रारंभ हुआ? तो ध्यान रखिएगा, यह बिहार में प्रारंभ हुआ 29 दिसंबर 1920 को यह हुआ था, ठीक है। 1919 के एक्ट के द्वारा राज्यों में हो गया था, प्रांतों में हुआ था उसी के बाद।
ओ, तो ये क्वेश्चन है, है भी। चलो, किसके द्वारा द्वैत शासन की शुरुआत की गई थी? बिहार में द्वैत शासन की शुरुआत किस अधिनियम के द्वारा हुई थी? तो भाई 1919 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के द्वारा। ध्यान रखिएगा, मैं फिर से बता देता हूँ, चार द्वैत शासन थे। 1965 में, सॉरी 1765 में स्टार्ट हुआ था पहला, जो कि बहत्तर में जाकर खत्म हुआ था। उसके बाद सत्रह सौ चौरासी में सेकंड हुआ था, जो कि आपको अठारह सौ अंठावन में ख़त्म हुआ था। और उसके बाद 1919 में प्रांतों में हुआ था, ठीक है, कहाँ पर? 1935 में ख़त्म हुआ था। ये प्रांत में था, स्टेट में था, और 1935 केंद्र में था, ठीक है। यह चारों प्रश्न आता है, ये चारों प्रश्न आता है। बहत्तर में क्यों खत्म हुआ था? क्योंकि बंगाल पर पूर्णतः कब्जा कर लिया, दीवानी राजस्व वाला खत्म, नवाब वाला। अंठावन में क्यों खत्म हुआ था चौरासी वाला? क्योंकि यहाँ पर ब्रिटेन का डायरेक्ट नियंत्रण आ गया था। पैंतीस में खत्म क्यों हुआ था? क्योंकि अब राज्य की जगह केंद्र में डाल दिया गया था, है ना। बिहार में द्वैत शासन प्रारंभ होने के समय बिहार के गवर्नर कौन थे? क्वेश्चन है, बिहार में द्वैत शासन प्रारंभ होने के समय बिहार के गवर्नर कौन थे? स्वतंत्र प्रसन्न सिन्हा, श्री कृष्ण सिंह, मोहम्मद यूनुस या फिर डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। ध्यान रखिएगा, इनको एस के एस पी सिन्हा के नाम से भी आपको जाना जाता है, और इनको जो सबसे फेमस है वो है लॉर्ड सिन्हा, और ये इनको बनाया गया था आपको बिहार का। प्रथम भारतीय गवर्नर कौन थे? सी राजगोपालाचारी थे, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे, सत्येंद्र आपको सत्येंद्र घोष थे या सत्येंद्र नाथ चंद्रेंद्र प्रसन्न सिन्हा थे। यही लॉर्ड सिन्हा पहले थे जिन्होंने त्याग पत्र भी दे दिया था असहयोग आंदोलन के दौरान, है ना। ध्यान रखिएगा, पहले भारतीय थे जो कि इस प्रकार के गवर्नर पद पे थे। क्वेश्चन कह रहा है, बिहार से अलग कर उड़ीसा को नया प्रांत कब बनाया गया था? बिहार से अलग करके उड़ीसा को नया प्रांत कब बनाया गया? ध्यान रखिएगा, उड़ीसा प्रांत बनता है 1936 में। ध्यान रखिएगा, 12 में कौन बना था? तो बंगाल से अलग हुए थे। कौन अलग हुआ था बंगाल से? तो बिहार प्लस उड़ीसा दोनों अलग हुए थे साथ साथ, है ना। 36 में अलग हुआ आपको बिहार और उड़ीसा अलग होता है, ठीक है, यानी अलग अलग प्रांत बनते हैं। किस अधिनियम से? तो 1935 के एक्ट के द्वारा। दोनों क्वेश्चन पूछता है कि किस एक्ट के द्वारा, दोनों क्वेश्चन पूछता है किस एक्ट के द्वारा, तो 1935 के एक्ट के द्वारा आपको यह हुआ था। क्लियर, ध्यान रखिएगा। यस, 1935 के अधिनियम के अनुसार बिहार विधानसभा के चुनाव हुए थे कब? 1935 का जो अधिनियम था उसके बाद आपको चुनाव किए गए थे कब? सभी लोग बताइएगा फटाफट।
आसान है, कहाँ गया? 22 से 27 जनवरी 1937, 36 को नहीं 37 को। 1937 के बिहार सभा चुनाव में कांग्रेस को कुल कितने सीटें प्राप्त हुए थे? बताइएगा, कांग्रेस को कुल कितने सीटें प्राप्त हुई थी? अड़सठ, इकहत्तर, अंठानवे या बानवे? ध्यान रखिएगा 98। ये सभी क्वेश्चन कराने का उद्देश्य यह था कि कई सारे प्रश्न आप लोग छोड़कर चले जाते हैं, हालांकि बहुत सारे क्वेश्चंस थे बट आप लोग पढ़िए, ठीक है। 1937 के बिहार विधानसभा चुनाव कुल कितने जगहों पर हुई थी? 1937 के बिहार विधानसभा, अभी और था लगभग दो सौ ढाई सौ क्वेश्चन थे, पर छोड़ दे रहा हूँ क्योंकि जरूरी नहीं है, आप अपना पढ़ाई वढ़ाई कीजिए, बहुत ही जरूरी है, ठीक है। और दो पीपीटी थे उसमें भी मिसलेनियस के, तो वही इम्तियाज अहमद से बुक देख लेना, ज़्यादा आप लोग को सही रहेगा, ठीक है। 152, तो ये आप लोग को फाइनल था। थैंक यू, जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे तरफ से रिवीजन का जो session था आप लोग का यही था। रिवीजन का जो session हमारा चला लगभग डेढ़ महीना, वो यही था कंप्लीट। होपफुली आप लोग को काफ़ी रिवीजन हो गया होगा। सभी को बेस्ट ऑफ लक। कल मिलेंगे हम लोग पाँच दस मिनट के लिए, लाइव पे ही मिलेंगे। और कल एक पेड चैनल क्लासेस है, कल के कोई क्लासेस नहीं होंगे। इन्वायरमेंट वाला मैं आप लोग को पीडीएफ दे दूंगा क्वेश्चन आंसर का, ठीक है, उसको कर लीजिएगा, है ना। इन्वायरमेंट वाला पीडीएफ दे दूंगा क्वेश्चन आंसर का, वो सब कर लीजिएगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये आपको unacademy की तरफ से ये बीपीएससी प्री का बैच जस्ट 4000 में आपको आ रहा है, कंप्लीट कर सकते हैं। अभी 50% का डिस्काउंट मिल रहा है। आप लोग ये कोड को ज़रूर डाल दीजिएगा, ये जो कोड दिख रहा है ना अभय लाइव, इसको ज़रूर से याद रखिएगा। जस्ट जीएस पेपर वन चौ पच्चीस सौ और जीएस पेपर टू भी 3000 में आपको यहाँ पर चीज़ें मिल रही हैं। तो मिलते हैं हम लोग ब्रेक बाद। कोई समस्या हो तो बताइएगा, टेलीग्राम को फॉलो कर लीजिए, कमेंट कर दीजिएगा, मैं देखता हूँ कमेंट, है ना। चलिए थैंक यू, धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक, रिलैक्स कीजिए।